नमस्कार दोस्तों, रेडी टू Guide चैनल में मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, दो कमेंट्स बहुत ज़्यादा आए और रिक्वेस्ट किया कि सर हमें इसके बारे में बताइए। तो नंबर एक दोस्तों, जो आपके द्वारा पूछा गया था कि क्या एफडी का पैसा दोस्तों आपको मिल रहा है, एफडी का यानी कि जो आपने फिक्स डिपॉजिट किया था pacl के अंदर, तो क्या उसका अमाउंट आपको मिल रहा है दोस्तों। तो आज आपको पूरी जानकारी का पता चल जाएगा दोस्तों। और मैं आपको ये बताने वाला हूं कि एफडी का जो है दोस्तों पैसा वो मिलने वाला है दोस्तों, यानी कि जिनकी भी एफडी है और एफडी अगर आपकी दस हजार रुपये से लेकर पंद्रह हजार के बीच है दोस्तों, तो आपके जो है पैसे दोस्तों अब जल्द ही मिलने वाले हैं। तो इसकी भी हम जानकारी देखने वाले हैं दोस्तों। सबसे पहले मैं आपको बताऊं, एक कमेंट्स और आया था हमारे चैनल पर, बहुत से ऐसे निवेशक अभी भी हैं दोस्तों जिनको ये नहीं पता है कि जो रजिस्ट्रेशन नंबर होता है, प्लॉट का जो नंबर होता है दोस्तों, वो कौन सा होता है। तो यहाँ पर हमने बॉन्ड लिया है और जो निवेशक ये नहीं जानते कि आपकी पॉलिसी नंबर क्या है, जो आपको अपने एड्रेस पर लिखकर भेजना है, तो उनके लिए दोस्तों बहुत ही सिंपल सी ट्रिक है। आप यहाँ पर आएंगे दोस्तों और आप देखेंगे बॉन्ड का नंबर है, तो यह बहुत ही सिंपल है दोस्तों। यहाँ पर आप देख सकते हो रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पर लिखा हुआ है, डेट लिखी हुई है और यू से स्टार्ट होता है दोस्तों, उसके नीचे डेट होती है। तो आप इसको देख लीजिए, यही नंबर है दोस्तों। यही आपको अपना नंबर जब आप अपनी पॉलिसी चेक करेंगे कि आपकी पॉलिसी में किस प्रकार की मिस्टेक है, तब भी ये नंबर डालना है। और अगर आप अपने डॉक्यूमेंट को sebi कमेटी को, sebi को अगर आप सेंड कर रहे हैं तो पार्सल के एक साइड में, लिफाफे के साइड ऊपर दोस्तों, तो आपको यही नंबर डालना है। तो ये जिन निवेशकों को नहीं पता है दोस्तों, आप देख लीजिए, आसान है, बहुत ही आसान है दोस्तों, इसका पता लगाना उतना कुछ है नहीं यहाँ पर। तो इसकी जानकारी भी आपको होनी चाहिए, क्योंकि इसके बगैर भी दोस्तों आपके जो पॉलिसी है या बॉन्ड है वो आप सही से नहीं बेच पाएंगे। बाकी आप देख सकते हैं दोस्तों, अगर आप ये समझ रहे हैं कि सीरियल नंबर वाला नंबर है दोस्तों, ये नहीं है, आप इसको नहीं डालेंगे, नीचे आएंगे और आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। चलिए दोस्तों, जो दूसरा कमेंट्स था वो मैं आपको बताने वाला हूँ कि एफडी का पैसा मिलने लगा है, ये मैं आपको क्यों बोल रहा हूँ दोस्तों। ये हमने कमेंट्स बॉक्स ओपन किया है दोस्तों, और कमेंट्स ओपन में आप नीचे आएंगे दोस्तों तो आपको एक कमेंट्स यहाँ पर देखने को मिलेगा, बहुत ही शानदार कमेंट्स है दोस्तों। आप यहाँ पर देख सकते हैं और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है यसु के सेवक, इनका कमेंट्स है कि पंद्रह हजार की एफडी है, एसएमएस आ गया। तो दोस्तों अब आप समझ सकते हो जिन निवेशकों का पंद्रह हजार रुपए तक का आरडी यानी कि आरडी है आपकी या आपकी एफडी है दोस्तों, तो आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। एफडी वालों को भी दोस्तों अब जो एसएमएस आने स्टार्ट हो चुके हैं। अगर आपकी भी एफडी है पंद्रह हजार तक की और आपके पास अभी तक एसएमएस नहीं आया है दोस्तों, तो हो सकता है आपको कभी भी एसएमएस आए। दोस्तों मैं यही बोलता हूं कि आप कंटिन्यू हर दिन अपने जो मोबाइल है आप इनबॉक्स इनबॉक्स को जरूर चेक करें, हो सकता है कभी भी आपको एसएमएस देखने को मिल जाए, तो आप इग्नोर बिल्कुल भी ना करें। और अगर आपको एफडी का एसएमएस आया दोस्तों पंद्रह हजार तक की, तो आप भी अपने डॉक्यूमेंट को जल्द से जल्द भेज दें। जैसे कि मैंने आपको बताया है दोस्तों, तीस जून दो हज़ार बाईस लास्ट डेट है।
उससे पहले पहले भेजना है। 30 जून 2022 को शाम 5 बजे तक दोस्तों, 5 बजे तक ये जो डॉक्यूमेंट है सेबी के पास पहुंच जाने चाहिए। तो आप समझ सकते हो अगर 30 जून पहुंचने की बात है तो कम से कम आपको दोस्तों लगभग 24 से 25 तारीख तक अपने डॉक्यूमेंट जून की भेजने ही भेजने हैं। और ये किसको भेजने हैं दोस्तों, जिनके पास सेबी की तरफ से एसएमएस आएगा, एसएमएस जिन निवेशकों को मिलेगा उन सभी निवेशकों को जो है डॉक्यूमेंट भेजने हैं। तो इसको भेजने की जल्द से जल्द कोशिश करें जिन निवेशकों के पास भी एसएमएस आएगा। और दोस्तों और अगर आपके कोई भी मन में विचार हो, कोई कमेंट्स हो तो कमेंट्स बॉक्स में जरूर दें। धन्यवाद।